दोस्तों, अब वैक्सीन की दिक्कत नहीं है, लोग इसे धड़ल्ले से लगवा रहे हैं और आप भी तुरंत इसे लगवा लीजिए। वैक्सीन के पूरे प्रोसेस में चार स्टेप होते हैं। सबसे पहला आपको registration करवाना होता है, दूसरा वैक्सीन का स्लॉट बुक करवाना होता है, यानी वैक्सीन लगाने की जगह और तारीख बुक करनी होती है। तीसरा सेंटर पर जाकर वैक्सीन लगवाना होता है और चौथा स्टेप है वैक्सीन का सर्टिफिकेट डाउनलोड करना होता है। ये सर्टिफिकेट यात्रा वगैरह के लिए ज़रूरी होता है। नमस्कार दोस्तों, मैं सविता मिश्रा और आप देख रहे हैं चैनल Aapka Paisa. तो आइए दोस्तों, सबसे पहले हम आपको बताते हैं कि वैक्सीन लगाने के लिए registration कैसे कराएं। इसके लिए आपके पास दो रास्ते हैं दोस्तों, या तो आप आरोग्य सेतु का यूज़ करें या फिर कोविन वेबसाइट पर जाएं। हम आपको कोविन वेबसाइट का यूज़ करके बता रहे हैं कि वैक्सीनेशन के लिए registration कैसे होता है।
तो आप अपने मोबाइल में क्रोम या किसी और ब्राउज़र को ओपन कर लीजिए। अब यहाँ एड्रेस बार पर CoWIN dot G O V dot in type करके इंटर कर दीजिए। अब हमारे सामने कोविन की वेबसाइट खुल जाएगी। वेबसाइट में आपको सामने ही प्रधानमंत्री दिखेंगे। उनसे थोड़ा ऊपर देखिए, रजिस्टर का बटन दिख रहा है। आइए इस पर टैप कर देते हैं, इसी से registration होगा। अब हमें अपना मोबाइल नंबर डालना होगा। यहाँ पर आप चाहें तो इसी स्मार्टफोन का नंबर डाल सकते हैं जिसका यूज़ कर रहे हैं, या फिर अपना कोई और नंबर भी डाल सकते हैं। तो मोबाइल नंबर को डालकर गेट ओटीपी वाले बटन पर टैप कर दीजिए। अब आपके उसी नंबर पर ओटीपी आएगा जो नंबर आपने यहाँ डाला होगा। आइए ओटीपी वाला मैसेज चेक करके उसे यहाँ डाल देते हैं। हमारा ओटीपी है five one eight two nine five, इसे यहाँ पर डाल देते हैं। अब अगले पेज में हमें रजिस्टर मेंबर का बटन दिख रहा है, तो registration के लिए हम यहाँ पर टैप कर देते हैं। अब अगले पेज में हमें उस आदमी की डिटेल डालनी है जिसे वैक्सीन लगवानी है। सबसे पहले हमें फ़ोटो आईडी चूज़ करना है। इसमें पांच ऑप्शन हैं। आप Aadhaar, driving licence, PAN, passport या पेंशन पासबुक में से कोई एक चीज़ चूज़ कर सकते हैं। बस ये ख्याल रखिएगा कि आप यहाँ जो भी आईडी सेलेक्ट करेंगे उसी आईडी को लेकर वैक्सीन लगवाने जाना होगा। अब आगे हमें उसी आईडी कार्ड का नंबर डालना होगा। आपने देखा ही होगा कि हर आईडी कार्ड का कोई ना कोई नंबर होता है, तो हमने आधार कार्ड चूज़ करके यहाँ पर आधार नंबर डाल दिया है। उसके बाद नाम लिखते हैं। नाम बिल्कुल वैसे ही लिखिए जैसे आधार कार्ड में लिखा है। उसके बाद जेंडर चूज़ करते हैं, मेल या फीमेल और अदर का ऑप्शन है।
उसके बाद आखिर में हमें जन्म का साल बताना है। वैक्सीन लगवाने के लिए उम्र इंपॉर्टेंट है, इसलिए हमें जन्म का साल बताना होता है। बस इसके बाद ऐड बटन पर टैप कर देते हैं। इसके साथ ही registration हो जाएगा। दोस्तों, अगर आप चाहें तो यहीं पर परिवार के दूसरे लोगों का भी registration करवा सकते हैं। आप एक मोबाइल नंबर पर कुल चार लोगों का registration करवा सकते हैं। बस इसके लिए ऐड मेंबर वाले बटन पर टैप करना होगा।
वैक्सीन का स्लॉट बुक करने के लिए आपके पास तीन रास्ते हैं। पहला रास्ता तो आरोग्य सेतु ऐप है और दूसरा रास्ता कोविन की वेबसाइट है, लेकिन सबसे नया और एडवांस रास्ता है Whatsapp का।
हमने अभी आपको कोविन की वेबसाइट से registration करना बताया है। अगर आपने ये वेबसाइट खोली हुई है तो आप यहीं से स्लॉट भी बुक कर सकते हैं। इसके लिए आपको अपना स्टेट, शहर, वैक्सीन का नाम, डेट और टाइम चूज़ करना होता है और यहीं पर वैक्सीन का appointment मिल जाता है। लेकिन हम आपको Whatsapp वाला तरीका बता रहे हैं, ये बहुत आसान है और आपको ये बहुत पसंद भी आएगा। इसके लिए सबसे पहले आप अपने मोबाइल में कोरोना हेल्पलाइन का नंबर सेव कर लीजिए। ये नंबर है नब्बे तेरह पंद्रह पंद्रह और पंद्रह। अब Whatsapp खोलकर इसी कॉन्टैक्ट को सर्च कर लीजिए। अब हमें इस कॉन्टैक्ट को मैसेज करना है। स्लॉट बुक करने के लिए हमें बुक स्लॉट लिखकर सेंड कर देना है। कैपिटल स्मॉल लेटर का कोई चक्कर नहीं है, बस स्पेलिंग सही होनी चाहिए और दोनों शब्दों के बीच स्पेस होना चाहिए। अब आपके पास एसएमएस के ज़रिए एक ओटीपी भेजा जाएगा। ये ओटीपी उसी नंबर पर भेजा जाएगा जिस नंबर पर Whatsapp चल रहा होगा। उस ओटीपी को यहाँ डालकर सेंड कर दीजिए। थोड़ी देर इंतज़ार करने के बाद हमारे सामने सभी रजिस्टर्ड मेंबर की डिटेल आ जाती है। हमने तीन लोगों को रजिस्टर किया था, इसलिए तीनों की डिटेल आ गई है। अब जिसके लिए भी स्लॉट बुक करना है उसका सीरियल नंबर यहाँ पर डाल देते हैं। जैसे हमें विष्णुचंद तिवारी के लिए स्लॉट बुक करना है, उनका नाम दूसरे नंबर पर है, इसलिए हम यहाँ टू टाइप करके सेंड कर देते हैं। अब हमें पिन कोड के आधार पर सेंटर चूज़ करना है, इसलिए हम सर्च बाय पिन कोड पर टैप कर देते हैं। अब चूंकि विष्णुचंद तिवारी ने पहली डोज कोविशील्ड की लगवाई थी, इसलिए उन्हें वही वैक्सीन फिर से लगेगी। लेकिन अगर आप पहली बार लगवा रहे होते तो आपसे यहाँ पूछा जाता कि कौन सी वैक्सीन लगवानी है। दोस्तों, अब हमसे पूछा जा रहा है कि हम पेड, फ्री या इसमें से किसी भी तरह की वैक्सीन लगवाना चाहते हैं। हम फ्री में वैक्सीन लगवाना चाहते हैं और इसलिए हमने फ्री पर टैप कर दिया।
अब हमें अपने एरिया का पिन कोड बताना है। हमने प्रयागराज का पिन कोड टाइप करके सेंड कर दिया। अब हमारे सामने उन सभी वैक्सीनेशन सेंटर के नाम हैं जहां हम वैक्सीन लगवा सकते हैं। सभी सेंटर के नाम के सामने उनका सीरियल नंबर पड़ा है। हम जिस भी सेंटर में वैक्सीन लगवाना चाहते हैं उसका सीरियल नंबर डालकर सेंड कर देते हैं। हम यूनाइटेड मेडिसिटी में लगवाना चाहते थे, इसलिए हमने छः टाइप करके सेंड कर दिया। अब हमारे सामने वैक्सीनेशन की दो तारीख दिख रही है। पहली तारीख आज की है और दूसरी कल की। कल की तारीख चुनने के लिए हमने टू टाइप करके सेंड कर दिया। अब हमें टाइम बताना है कि किस वक्त वैक्सीन लगवाने जाएंगे। हमारे सामने चार टाइम बैंड हैं। हमने तीसरे टाइम बैंड यानी 12 से 1 का टाइम चूज़ कर लिया। इसके लिए हमने थ्री टाइप करके सेंड कर दिया। लीजिए दोस्तों, हमारे वैक्सीनेशन का अप्वाइंटमेंट बुक हो गया। यहाँ पर इसकी रेफरेंस आईडी भी दिख रही है। हम इसी मैसेज को दिखाकर अपनी वैक्सीन लगवा सकते हैं। इसके अलावा अगर आप चाहें तो अपॉइंटमेंट स्लिप भी डाउनलोड कर सकते हैं। आप इस स्लिप का प्रिंट भी अपने साथ ले जा सकते हैं। इसके अलावा ये सभी डिटेल एसएमएस से भी भेजे जाते हैं। Whatsapp से किसी मेंबर का अपॉइंटमेंट चेंज कर सकते हैं या कैंसिल भी कर सकते हैं। इसके लिए आपको एक बार फिर से बुक स्लॉट टाइप करके सेंड करना होगा। उसके बाद पहले की तरह आगे बढ़ते जाइए, मेंबर चूज़ कर लीजिए। अगले स्टेप में आपसे पूछा जाएगा कि क्या आप अपॉइंटमेंट रीशेड्यूल करना चाहते हैं या फिर कैंसिल करना चाहते हैं। आप उसे चूज़ कर लीजिए और इंस्ट्रक्शन को फॉलो कीजिए, आपका काम हो जाएगा।
तो दोस्तों, ये था वैक्सीन के स्लॉट बुक करने का तरीका। अगर आप ये जानना चाहते हैं कि Whatsapp के ज़रिए वैक्सीनेशन का सर्टिफिकेट कैसे डाउनलोड करते हैं, तो इसके लिए आप हमारा ये वाला वीडियो ज़रूर देख सकते हैं। इसमें हमने इसके बारे में डिटेल में बताया है। तो दोस्तों, अगर आपको हमारा ये वीडियो यूज़फुल लगा हो तो इसे ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें, लाइक करें और चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें।